हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nitin Ahuja, welcome to my channel और स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। आज हम बात करेंगे Rounded Shoulders यानी झुके हुए कंधों के बारे में। और ये बहुत लोगों की प्रॉब्लम मैंने देखी है, मेरे जिम में ही काफ़ी लोगों ने ऐसे लोगों ने ज्वाइन किया था जिनके शोल्डर स्टार्टिंग में ऐसे थे। ऐसे लोगों को पब्लिक में मतलब सोसाइटी में बहुत कई बार तानों को झेलना पड़ता है। कई लोग ओए ढीले और पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, मतलब अच्छा नहीं लगता है। अगर आप ज़्यादा ऐसे रहते हैं तो ऑब्वियस है कि एक इम्प्रेसिव लुक नहीं आती उस चीज़ में, और कहीं ना कहीं आपको लगता है कि मैं दूसरे लोगों से इन्फीरियर हूँ, मेरे अंदर कुछ कमी है, तो ये कमी कैसे ठीक करूँ। हाल ही में एक मेरे दोस्त ने, मेरे एक यूट्यूब व्यूअर ने ये मेरे को क्वेश्चन पूछा कि इसके लिए सर मैं क्या करूं, उसको भी सेम प्रॉब्लम है कुछ कुछ इसी टाइप की। तो उसके लिए मैं कुछ अपने पास से दिमाग लगा रहा था कि क्या क्या हो सकता है। तो उसमें मैंने कुछ एक छोटे छोटे सॉल्यूशंस ढूंढे और कुछ अपनी तरफ से ऐड करने की कोशिश की। तो वो क्या है चीज़ें मैं सब आपको बताऊंगा इस वीडियो में। देखते रहिए वीडियो और सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, और जितना हो सके शेयर करें दूसरों के साथ, जिसके भी Rounded Shoulders होंगे उसके काम की है ये वीडियो। फ्रेंड्स, इसके लिए जो मैं सबसे पहले आपको एक एक्सरसाइज बताऊंगा वो डंबल से होगी। डंबल से किस तरीके से वो एक्सरसाइज होगी तो बता देता हूँ आपको। इसके लिए मैंने ज़्यादा हैवी डंबल नहीं लिए हैं, 5 kg के डंबल ले रहा हूँ। आप हो सके तो और हल्के भी ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत हैवी वेट वाली एक्सरसाइज नहीं है। इसमें आप लाइट वेट से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो किस तरीके से करनी है एक्सरसाइज, ये डंबल मैंने पकड़ लिया ये। अब आपको अपनी थाई के यानी कि अपनी लेग के चारों ओर इस डंबल को घुमाना है। किस तरीके से, मैं शायद कैमरा में पूरा नहीं आ रहा हूँ। इसमें कई लोग डंबल को डमरू की तरह घुमाते हैं, ये गलती ना करें। तन के खड़े हों, ढीले खड़े नहीं होना है। और पीछे, जितना पीछे आप ये डंबल लेके जा सकते हैं, इतना पीछे तक उतना पीछे तक लेके जाने की कोशिश करें ताकि आपके शोल्डर को मैक्सिमम मूवमेंट मिले।
इस तरीके से एक एक्सरसाइज ये है। इसमें ध्यान रखने वाली बात ये है, जो सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है वो ये कि आपको अपनी फॉर्म पे ध्यान देना है, अपने मूवमेंट पे ध्यान देना है। डंबल भारी हल्का मैटर नहीं करता, इतना भारी हो कि आपके शोल्डर्स जो हैं ऊपर नीचे ना हो, सिर्फ फ्रंट टू बैक चले, आगे से पीछे, ठीक है। इतना हैवी ना हो कि वो आपको आपके ट्रैप्स में लोड आए और आप अपने ट्रैप्स के ऊपर वर्क करने लग जाए, ना कि अपने Rounded Shoulders के ऊपर। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। इसके अलावा जितनी भी मैंने देखा है जिन लोगों के Rounded Shoulders होते हैं वो गलती करते हैं अपने चेस्ट वर्कआउट में। चेस्ट वर्कआउट में क्या गलती करते हैं वो है कि वो जब भी बैठते हैं उनका शोल्डर जितना भी लोड चेस्ट के ऊपर आना चाहिए वो खा जाता है उनका शोल्डर। और इस तरीके से वो अगर सीटेड चेस्ट कर रहे हैं, मान लीजिए सीटेड चेस्ट में, तो उनका वो टोटल शोल्डर आगे आता है, चेस्ट पीछे रहता है, चेस्ट बिल्कुल भी टाइट नहीं होता, बिल्कुल ढीला पड़ा रहता है। तो चाहिए उन्हें क्या कि चेस्ट ऊपर होना चाहिए, शोल्डर पीछे। अब आप देख सकते हैं चेस्ट आगे है, शोल्डर पीछे, ये नहीं है, यानी कि शोल्डर आगे आ गया, चेस्ट पीछे रह गया, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। और हाथ का कांटेक्ट चेस्ट पे बनेगा जब चेस्ट आगे होगी। तो इस तरीके से आपको अपना यहाँ बैक में इधर गड्ढा बना के रखना है, यानी कि बैक को कॉन्ट्रैक्ट करके रखना है, और जिससे कि आपका शोल्डर थोड़ा सा पीछे हो जाएगा। नॉर्मल से थोड़ा सा शोल्डर को पीछे करें। इस कंडीशन में सीटेड भी होगी। इसी टेक्निक से आपको आप जितने भी बेंचेस करेंगे, flat bench, incline bench, decline bench, dumbbell press, कोई सी भी डंबल प्रेस हो, इंक्लाइन, डिक्लाइन, फ्लैट, फ़र्क नहीं पड़ता, सभी में आपको अपने शोल्डर्स को पीछे करके रखना है ताकि आपकी चेस्ट स्ट्रेच पोजीशन में रहे। और फिर आप जब करेंगे तो सारा लोड चेस्ट के ऊपर आएगा और शोल्डर्स इस तरीके से नहीं होंगे। इस प्रॉब्लम में एक वजह ये भी होती है कि आपकी चेस्ट जब से ज़्यादा ढीली होती है इस तरीके से, और आपकी जो ट्रैप्स की यहाँ की जो मसल है जो आपके स्पाइन के दोनों साइड होती हैं, ये मसल जब से ज़्यादा स्ट्रेच हो रही होती है ताकि वो आपके शोल्डर्स को संभाल नहीं पाती और आपके शोल्डर्स आगे की तरफ लटक जाते हैं।
तो इस तरीके से करना है हमने अपना चेस्ट का वर्कआउट। चेस्ट में भी आपका जब चेस्ट वाइड होगा और टाइट होगा तो अपने आप आपके शोल्डर्स थोड़े से पीछे हो जाएंगे। तीसरी चीज़ इसमें जो मैं आपको बोलना चाहूँगा वो ये कि जब आप अपना बैक का वर्कआउट करते हैं तो बैक के वर्कआउट में भी आपने इस चीज़ का ध्यान देना है कि जैसे ही आप लैट पुल डाउन या जितने भी स्पेशली रोइंग पोजीशन वाली जितनी भी मूवमेंट है जिसमें रोइंग होती है उसमें आपका शोल्डर पीछे ज़रूर होना चाहिए। जैसे कि अगर आप लो पुली रो या जो स्टैंडिंग लो रोज़ होती हैं वो कर रहे हैं, या डंबल रोइंग होती है बेंट ओवर, उसमें आपका शोल्डर ज़रूर पीछे की तरफ जाना चाहिए, तभी आपका यहाँ बैक में अच्छा कॉन्ट्रैक्शन मिलेगा, तभी आपका शोल्डर भी सही पोजीशन में आएगा। तो कुछ एक चीज़ों का ध्यान रखना है अपनी हर एक्सरसाइज में, सिर्फ रेपिटेशन मत गिना करिए। मैं ये बात कई बार बोल चुका हूँ, सिर्फ रेपिटेशन नहीं गिनने, आपको काम करना है अपनी फॉर्म पे, अपने मूवमेंट पे, अपने ब्रीदिंग टेक्निक पे। तो ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं in comparison to counting of repetitions. तो काउंटिंग ऑफ रेपिटेशंस इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है, नहीं है, नहीं है। ये चीज़ हमेशा लिख के ले लीजिए। कई लोगों को होता है मैं वेट कितना उठा रहा हूँ, इतने वेट में मेरे को कितने रेपिटेशन लगाने, यार वो सब बात की बातें हैं। पहले अपनी फॉर्म करेक्ट कर लीजिए, पहले अपना मूवमेंट करेक्ट कर लीजिए, पहले उन चीज़ों से ऊपर आ जाइए। उसके बाद जब आप थोड़े एडवांस लेवल में पहुंचते हैं तब ये चीज़ मैटर करती है कि आप कितने वेट से कितने रेपिटेशन लगा रहे हैं। अगर आपकी मसल ही नहीं डेवलप हो रही या आपकी लुक में कुछ बेटरमेंट ही नहीं हो रहा, आप पहले से आपकी फिजिक में कोई अंतर ही नहीं आ रहा, तो कितना वेट कितने रेपिटेशन कोई मायने नहीं रखता। सिर्फ जो चीज़ मैटर करती है वो ये कि आप किस तरीके से वेट को उठा रहे हैं, अपनी मसल को किस तरीके से हिट करवा रहे हैं। और ये चीज़ जो प्रॉब्लम आज जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं यानी कि Rounded Shoulders, ये सिर्फ एक वजह से नहीं है। और एक चीज़ मैं और बताता हूँ यहाँ पे आपको, वो ये कि सिर्फ आप 1 या 2 घंटे के वर्कआउट में अगर इस चीज़ को ध्यान देते हैं, बाकी दिन इस चीज़ को ध्यान नहीं देते, तो भी आपके Rounded Shoulders की प्रॉब्लम बनी रहेगी। आपको अपने पूरे दिन के यानी कि अपने पूरे लाइफस्टाइल में ये चीज़ देखनी है कि आप किस तरीके से बैठते हैं, किस तरीके से लेटते हैं, और आपका बैठने उठने का तरीका, आप किस तरीके से ड्राइव कर रहे हैं, या जो भी एक आपकी लाइफस्टाइल का एक मेजर हिस्सा है उसको आप किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। क्योंकि आजकल एक तो मोबाइल बहुत इस चीज़ के पीछे कारण हो गया है, क्योंकि हम कई लोग सीट पे बैठे होते हैं इस टाइप से ढीले होके और मोबाइल चला रहे होते हैं या कंप्यूटर पे उनके हाथ आगे ही रहते हैं, तो उनका धीरे धीरे पोस्चर इस तरीके से हो जाता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखें कि आपका लाइफस्टाइल में आपको किन चीज़ों को ध्यान रखना है, किस तरीके से बैठना है, किस तरीके से खड़े रहना है, किस तरीके से लेटना है, इन सब चीज़ों पे थोड़े दिन आपको मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद ये आपकी हैबिट का हिस्सा हो जाएगा, मतलब कि आप यूज़ टू हो जाएंगे इस चीज़ के लिए और फिर आपकी ये प्रॉब्लम भी आराम से ख़त्म हो जाएगी। कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई बड़ा इश्यू नहीं है। अगर किसी को बाय बर्थ ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो वो बात अलग है, उसमें फिर डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा आपको। बट अगर ये चीज़ आपको आपकी लाइफस्टाइल की बदौलत मिला है, यानी कि आपके गलत लाइफस्टाइल से, गलत पोस्चर से ये सब चीज़ आपको आपकी बॉडी में आई है ऐसी कमी, तो वो ठीक हो सकती है। ध्यान देने की ज़रूरत है सिर्फ, और कुछ नहीं है। ये कुछ मैंने छोटी छोटी टिप्स आपको बताई हैं आज इस वीडियो में। I hope ये सब आपके काम आएंगी और जल्दी अगले वीडियो के साथ मैं आने वाला हूँ। एक बड़ी अनाउंसमेंट होने वाली है बहुत जल्दी, वो अनाउंसमेंट क्या होगी जल्दी आपके सामने आ जाएगी। तो तब तक के लिए मिलता हूँ आपसे, विदा लेता हूँ अभी। गुड बाय, टेक केयर, नमस्कार और हेल्दी बने रहिए हमेशा।